नमस्कार, M. Laxmikanth की polity सीरीज में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay और अंतिम एपिसोड में हमने क्या देखा था, कुछ क्वेश्चंस देखे थे जो इस पूरे सेगमेंट से आते हैं, संवैधानिक विकास वाले सेगमेंट से। हमने देखा था प्रीवियस ईयर में कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और हमने ये भी देखा था कि कुछ अभ्यास प्रश्न किस तरह से बनाए जा सकते हैं, फ्रेम किए जा सकते हैं जो UPSC के लेवल के हों और आप सॉल्व कर पाएं। एक ना एक क्वेश्चन इस सेगमेंट से आता ही है, चाहे हिस्ट्री के सेगमेंट से हो या कॉन्स्टिट्यूशन के सेगमेंट से। तो इस सेगमेंट से एक क्वेश्चन आपको पकड़ना जरूरी है। जैसे मान लीजिए मूल कर्तव्य से एक क्वेश्चन आपको पता हो कि आता है, तो क्या मूल कर्तव्य को ठीक से तैयार नहीं करेंगे? तो पिछले जो एपिसोड में आपका रुझान था वो बहुत कम था, क्योंकि वो सवाल थे। टेस्ट सीरीज जब भी आता है आप भाग जाते हैं। ऐसा मत कीजिए, सिर्फ पढ़ने से बात नहीं बनेगी। बात तब बनेगी जब आप जो चीज़ पढ़ेंगे उस पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखेंगे, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कॉम्प्लिकेटेड आते हैं, मॉडरेट आते हैं या फिर आसान आते हैं, और फिर ये अभ्यास करेंगे कि इस तरह के प्रश्न आएंगे तो हम किसी भी हाल में नहीं छोड़ेंगे, एक सवाल इसमें पक्का कर लेंगे पीटी के एग्जाम में। तो वो आप लोगों में रुझान थोड़ा कम हो जाता है, ये अच्छी बात नहीं है। तो मैं आप सबसे अनुरोध करूंगा कि कॉन्टिन्यूअसली देखिए और सॉल्व कीजिए, ठीक है, तब जाकर इसका पूरा फायदा आपको मिलेगा। और मैंने आपसे पूछ कर ही ये डिसाइड किया था कि हम विस्तार में पढ़ेंगे। जैसे आज की क्लास में हम चाहें तो सीधे 1947 के एक्ट को पढ़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा बैकग्राउंड समझना जरूरी होगा, इसलिए उस घटनाक्रम को भी समझते चलेंगे ताकि आपको आइडिया रहे और आप अगर उससे भी सवाल आए तो सॉल्व कर सके। जैसे क्रिप्स से सवाल आ गया था, ठीक है। तो 1935 के बाद आपको पता है कि 1937 में 1935 का शासन अधिनियम लागू हुआ और संघ बनाने की जो बात थी उसमें एक्ट में, वो फाइनली नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि देशी रियासतें इसके लिए तैयार नहीं हुई और देशी रियासतों के तैयार ना होने की वजह से संघ की परिकल्पना नहीं आ पाई। बट ये भी हमने देखा कि 1935 का जो शासन अधिनियम था उसमें बाकी जो प्रोविजंस थे उसमें काफी हद तक चीजें लागू भी हुई, ठीक है, संघ को अगर छोड़ दिया जाए जो कि एक मेजर बात थी। और दूसरा हमने ये भी देखा कि 1935 के शासन अधिनियम में डोमिनियन स्टेटस का जिक्र नहीं किया गया, ठीक है। तो आइए अब देख लेते हैं क्या क्या चीजें हमने देखनी है। हमें बेसिकली देखना है उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक क्या क्या घटनाक्रम रहे, जिसमें अगर महत्वपूर्ण घटनाक्रम की बात करें तो अगस्त प्रस्ताव होगा 1940 का, क्रिप्स मिशन 1942, उसके बाद कैबिनेट क्रिप्स का प्रस्ताव और कैबिनेट का प्रस्ताव 1946 और 1947 में स्वतंत्रता अधिनियम। यही चीजें देखनी है हमें। उन्नीस सौ उनतालीस से शुरू करते हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ था। आप लोग अभी वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं पढ़े होंगे, लेकिन इतना जानते होंगे कि उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई। और द्वितीय विश्व युद्ध में दो खेमे थे। पहला खेमा था मित्र राष्ट्रों का। मित्र राष्ट्र में ब्रिटेन, अमेरिका जो कि बाद में शामिल हुआ, यूएसएसआर यानी सोवियत संघ और कुछ हद तक चीन, ये एक धड़े में थे, एक तरफ थे। दूसरी तरफ था ध्रुव राष्ट्र, धुरी राष्ट्र। धुरी राष्ट्र में कौन कौन थे? जर्मनी, नाजी ताकतें थी इसमें, जापान, इटली, मुख्य रूप से ये तीनों थे। ठीक है, और दोनों के बीच घमासान शुरू हो गया उन्नीस सौ उनतालीस में। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस के सामने ये दुविधा हो गई कि अंग्रेज चाहते थे कि भाई आप हमारा समर्थन कीजिए, भारत हमारा समर्थन करे, भारत की पॉलिटिकल पार्टीज समर्थन करें, लेकिन कांग्रेस के भीतर ये दुविधा थी कि वॉर को सपोर्ट करें या फिर ना करें। तो बहुत सारे मत थे, वो आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे कि गांधी जी क्या चाहते थे, नेहरू क्या चाहते थे, बोस क्या चाहते थे और बाकी धड़े क्या चाहते थे। जब ये स्थिति आ गई तो फिर अंतिम तौर पर यह तय हुआ कि समर्थन अगर करेंगे तो उसकी एक शर्त होगी, और वो शर्त क्या होगी कि तुरंत शक्ति का हस्तांतरण कर दीजिए, मतलब शासन भारतीयों को सौंप दीजिए। इसके पहले भी एक घटनाक्रम यह हुआ कि उन्नीस सौ उनतालीस में वायसराय ने अनाउंस कर दिया कि भारत वॉर में है, शामिल है। कांग्रेस से बिना पूछे कर दिया। कांग्रेस अभी इस बात को लेकर उहापोह में थी और इसी बीच ये अनाउंसमेंट हो जाना कि भारत कांग्रेस, भारत वॉर में शामिल है, द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल है, उसका समर्थन है। इस बात से कांग्रेस के भीतर खलबली मच गई और कांग्रेस ने तय किया कि भाई हम वॉर का तो सपोर्ट नहीं करेंगे। साथ ही उसने कांग्रेस के मंत्रियों ने सारे जो प्रोविंस थे उसमें से इस्तीफा दे दिया, रिजाइन कर दिया। ठीक है, तो द्वितीय विश्व युद्ध की स्थिति में कांग्रेस मंत्रियों ने इस्तीफा दिया और इस बीच में वायसराय और कांग्रेस के बीच खूब सारे डायलॉग्स हुए। फाइनली कांग्रेस ने 1940 में ये स्थिति आई। नहीं, उन्नीस सौ उनतालीस में तो ये तय हो गया कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने तय किया कि हम युद्ध का समर्थन नहीं करेंगे।
और युद्ध का समर्थन नहीं करने में कई सारे और भी दबाव आ रहे थे। ये भी दबाव आ रहा था बोस की तरफ से, तो ये कहना था कि तुरंत एक बड़ा आंदोलन खड़ा कीजिए और प्रेशर बनाइए। गांधी जी ये नहीं चाहते थे कि एडवांटेज लिया जाए, ठीक है, तो तत्काल वो समर्थन में नहीं थे कि कोई बड़ा आंदोलन खड़ा करना चाहिए। लेकिन हाँ, ये बात सहमति बन गई कि युद्ध का समर्थन हम नहीं करेंगे। इधर जैसे ही वो वायसराय ने कह दिया कि भाई भारत युद्ध में शामिल है, कांग्रेस के जो मंत्री हैं उन्होंने इस्तीफा दे दिया। कांग्रेस वर्किंग कमेटी में दोनों चीजें हुई, एक तो युद्ध का समर्थन न करना और दूसरा इस्तीफा देने की बात हो गई, इस्तीफा दे दिया गया। लेकिन 1940 में फ्रांस हार गया और फ्रांस का जैसे ही पतन हुआ, यह तय होने लगा कि अब जर्मनी ब्रिटेन पर कब्जा कर लेगा। जर्मनी ब्रिटेन पर कब्जा कर लेगा मतलब नाजी ताकतें इतनी हावी हो जाएंगी, दुनिया में सबसे मजबूत ताकत बनकर उभरेंगी ना, नाजी ताकतें, और जो सुपर पावर ब्रिटेन है वो हार गया अगर, तो फिर क्या कंडीशन आएगा। नाजी ताकतें अगर बहुत ज्यादा, जर्मनी अगर बहुत ज्यादा प्रभावी हो गया तो दुनिया की तस्वीर आज जैसी है वैसी नहीं रहती। और कांग्रेस इस बात से जरूर चिंतित थी कि कहीं जर्मनी ब्रिटेन पर कब्जा ना कर ले। ऐसी स्थिति में कांग्रेस का रुख थोड़ा सा नरम हुआ, कांग्रेस ने अपने रुख में नरमी बरती और कांग्रेस ने प्रस्ताव दिया ब्रिटिश सरकार को कि हम युद्ध में समर्थन तुम्हारा कर देंगे। समर्थन करने का मेन मतलब क्या था? ब्रिटेन चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा भारी मात्रा में भारतीयों को ब्रिटिश सेना में शामिल किया जाए और वो अलग-अलग जगहों पर जाकर युद्ध लड़ें, तब जाकर समर्थन होता। इस बात के लिए हरगिज तैयार नहीं थी कांग्रेस। लेकिन 1940 में जैसे ही फ्रांस की हार हुई, कांग्रेस का रुख थोड़ा सा नरम पड़ गया। नरम पड़ने की वजह थी कि जर्मनी का प्रभाव बहुत ज्यादा बढ़ जाता अगर ऐसा होता तो। इस कंडीशन में कांग्रेस ने एक प्रस्ताव दिया कि ठीक है, हम युद्ध का समर्थन तो कर देंगे, लेकिन युद्ध का समर्थन करने की एक कंडीशन है कि तुरंत शक्ति का हस्तांतरण कर दीजिए और शासन भारतीयों को सौंप दीजिए। जब ये बात आ गई कि हम युद्ध का समर्थन इस शर्त पर करेंगे, तो लिनलिथगो ने एक, जो कि वायसराय था, इसने एक डॉक्यूमेंट जवाब में भेजा और इस डॉक्यूमेंट को हम कहते हैं अगस्त प्रस्ताव, क्योंकि अगस्त में ही ये डॉक्यूमेंट आया। इस डॉक्यूमेंट में कहा गया कि युद्ध के बाद संविधान निर्माण के लिए प्रतिनिधि भारतीय निकाय एक बनाएंगे। मतलब संविधान सभा की बात यहां पहली बार आ गई है कि युद्ध के बाद एक ऐसा बॉडी बना देंगे जो इंडियंस का होगा और मेनली इंडियंस का होगा, मुख्य तौर पर उसमें भारतीय होंगे। और ये प्रतिनिधि निकाय जो है, मतलब प्रतिनिधि निकाय मतलब निर्वाचन के जरिए जो निकाय बनेगा, वो संविधान निर्माण के लिए फिर आगे काम करेगा।
ठीक है, तो हिंट कर दिया इसने कि भाई ठीक है, अपना कॉन्स्टिट्यूशन तुम्हारा होगा, भारतीय उसमें होंगे, और वायसराय की कार्यकारी परिषद जो है उसका तुरंत इस तरह से विस्तार करेंगे कि भारतीय बहुमत में आ जाए। वायसराय की कार्यकारी परिषद मतलब हो गया सरकार। हम दो सिस्टम देखते हैं, एक तरफ कार्यकारी परिषद जो कि गवर्नमेंट की तरह कार्यपालिका है ना, वो कार्यपालिका परिषद, तो गवर्नमेंट का काम कौन कर रहा है, कार्यपालिका परिषद कर रही है, और दूसरी तरफ विधायी परिषद देखते हैं। तो अब ये प्रस्ताव दिया गया अंग्रेजों की तरफ से कि भाई संविधान अपना बना लेना युद्ध के बाद, लेकिन अभी नहीं, और उसके लिए एक बॉडी बना देंगे उस समय। दूसरा रही बात कार्यपालिका परिषद की, इसको तुरंत विस्तार कर देंगे, इसमें कोई टेंशन नहीं है, और इसमें ऐसा कर देंगे कि बहुमत भारतीयों का हो जाए। तो उस समय हुआ कि बारह सदस्यों में से आठ भारतीय हो गए। ठीक है, तो पहली बार ऐसी स्थिति आई कि भारतीयों के बहुमत की बात आई। अल्पसंख्यकों को यह भरोसा दिया कि कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जो अल्पसंख्यकों के हित में न हो। ठीक है, अल्पसंख्यकों को भरोसा इस तरह से दिया गया कि भाई हम जो संविधान बनाएंगे फाइनली ऐसा कोई भी कदम हमारा नहीं होगा जो एक बड़े मास को मंजूर ना हो, जो डिनाई करता हो उसको। तो यहां इससे इसने क्या दे दिया, इसने बेसिकली लीग को संतुष्ट करने के लिए ये क्लॉज दिया कि माइनॉरिटीज को सफर करने वाला, उनको ना माने मानने लायक कोई ऐसा कदम हम नहीं उठाएंगे। लीग की संतुष्टि के लिए, मुस्लिम लीग की संतुष्टि के लिए ये किया गया। सलाहकारी युद्ध परिषद बना देंगे, मतलब एक युद्ध परिषद ऐसा बना देंगे जिसके तहत राष्ट्रीय रक्षा परिषद बनाया गया, जिसकी भूमिका लेकिन केवल सलाहकारी होगी, बाध्य नहीं होगी। तो ये सारी बातें अगस्त प्रस्ताव में की गई। इसमें लीग को भी संतुष्ट करने की कोशिश की गई और कांग्रेस को भी भरोसा दिया गया कि युद्ध के बाद हम ऐसा करेंगे। लेकिन तब तक स्थिति क्या थी, पूर्ण स्वतंत्रता तो पहले बात आ चुकी है, बहुत पुरानी मांग है। गांधी ने कहा कि इस अगस्त प्रस्ताव से राष्ट्रवादियों और ब्रिटिश सरकार के बीच खाई और बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि भाई युद्ध के बाद तुम एक निर्माण करोगे बॉडी का, हम कह रहे हैं अभी तत्काल प्रभाव से शक्ति का हस्तांतरण करो, अभी हमें भारतीय शासन दो, अंतरिम सरकार बना दो और भारत के लोगों को शासन करने दो, हम उसके बाद समर्थन कर देंगे तुम्हारा। दूसरी तरफ लीग अलग मुस्लिम देश का राग अलाप चुका था और अलग मुस्लिम देश का क्योंकि इसमें डिमांड नहीं माना गया था, अगस्त प्रस्ताव में इसका जिक्र नहीं था, तो लीग इस पर सहमत नहीं हुआ। फाइनली अगस्त प्रस्ताव फेल कर गया। उसके बाद 1942 में क्या स्थिति हुई? फिर आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे, व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू हुआ और बाकी चीजें शुरू हुई। लेकिन 1942 में स्थिति ये हुई कि दक्षिण पूर्व एशिया में जापान की सेना धमक चुकी है, बर्मा तक पहुंच चुकी है और अब डर ये है कि भारत पर कभी भी जापान अतिक्रमण करेगा और कब्जा कर लेगा। तो 1942 में सबसे ज्यादा जरूरत है अंग्रेजों को कि अब तो यार समर्थन कर ही दो, नहीं तो तुम्हारे यहां भारत में ही अटैक करके जापान जीत लेगा उसको, ठीक है। और जापान का मतलब कौन सा गुट हो गया? धुरी राष्ट्र वाला गुट हो गया, जिससे नाजी ताकतों के बढ़ने से ये डरे हुए थे। इंडियंस भी चिंतित थे उससे, भारत में भी कांग्रेस चिंतित थी। तो 1942 में अब अंग्रेजों को जब लगा कि नहीं अब तो भाई समर्थन जरूरी है, इनको तो लगा ही, साथ में जो अलाइड थे यूएसए, यूएसएसआर, इन सब का दबाव पड़ा ब्रिटेन पर कि यार भारत से समर्थन चाहिए भाई, तुम्हारे उपनिवेश की बात है, तुम समर्थन दिलवाओ, भारत से समर्थन मांगो, जैसे भी हो उसको तय करो। तो इस दबाव में ब्रिटेन ने एक और मिशन भेजा, क्रिप्स मिशन, 1942 में। क्रिप्स जो थे, क्रिप्स का रुझान भारत की जो आजादी के मूवमेंट, जो आंदोलन था, उसके प्रति नरम था, समर्थन करते थे और वहां के युद्ध कैबिनेट के भी हिस्सा थे। तो क्रिप्स को इसलिए भेजा गया कि क्रिप्स से बात बन सकती है। और फिर मकसद ये बताया गया कि भारत के साथ जाकर राजनीतिक गतिरोध को दूर करना है और सहयोग लेना है। हिडन मकसद तो सहयोग था, लेकिन नाम ये दिया गया कि आपको इसलिए भेजा जा रहा है कि भारत के साथ राजनीतिक, भारतीय जो राजनीतिक दल हैं उनके साथ राजनीतिक गतिरोध ब्रिटेन की दूर हो जाए, उसके बाद सहयोग ले लीजिए, इसी के लिए भेजा गया था। भारतीय पक्ष ने फिर कहा कि भाई तुरंत शासन हस्तांतरण कीजिए, युद्ध के बाद पूरी तरह से आजादी भले दे दीजिएगा, लेकिन अभी के अभी हमको ताकत दे दीजिए शासन का। मतलब आप डिसाइड नहीं करेंगे, हम यहां डिसाइड करेंगे, हम शासन चलाएंगे, हम फैसले लेंगे। और पूर्ण आजादी की रही बात, तो आपका एक एक्सक्यूज है ब्रिटेन का कि हम फंसे हुए हैं इधर, वो वाकई फंसा हुआ था ब्रिटेन उस समय। तो ब्रिटेन का था कि यार युद्ध के बाद ये सब सेटल कर लेंगे, अभी के लिए तो बस, बस सहयोग दे दो, गतिरोध खत्म करो, अभी हम दे देते हैं कुछ कुछ कमिटमेंट कर देते हैं, वायदा कर देते हैं, उसके आधार पर कर दो। लेकिन भारतीयों ने कहा कि नहीं, हमें तुरंत दीजिए ये शासन।
तो प्रावधान क्या क्या किए गए? प्रावधान बेसिकली अगस्त प्रस्ताव का ही एक्सटेंशन था। अगस्त प्रस्ताव में ही जिक्र किया गया था कि युद्ध के बाद हम संविधान बनाने के लिए एक प्रतिनिधि निकाय बना देंगे। उसी को थोड़ा ज्यादा स्पष्ट कर दिया गया कि युद्ध खत्म होते ही संविधान सभा का गठन कर देंगे। अब संविधान सभा के स्ट्रक्चर के बारे में कोई बात नहीं हुई थी अगस्त प्रस्ताव में। मेनली वहां भारतीयों को तवज्जो देने की बात थी, लेकिन यहां स्पष्ट किया गया कि भाई संविधान सभा जो होगी वो प्योर भारतीय बॉडी होगी और कुछ सदस्य इसके प्रांतीय विधायिका से ले आएंगे जो कि निर्वाचित होंगे, ठीक है, इलेक्टेड होंगे, और कुछ देशी रियासतों से ले आएंगे जो नॉमिनेटेड होंगे। निर्वाचन जो होगा प्रांतीय विधायिका से वो समानुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा होगा। मतलब अभी तक तो जनसंख्या के हिसाब से कोई प्रतिनिधित्व दिया ही नहीं गया था, जनसंख्या के अनुपात में कभी अंग्रेजों ने प्रतिनिधित्व नहीं दिया था, ठीक है, प्रांतों के विशेष महत्व के आधार पर प्रतिनिधित्व देते थे। तो समानुपातिक प्रतिनिधित्व की बात आई कि निर्वाचन जो होगा वो समानुपातिक प्रतिनिधित्व के जरिए, संविधान सभा की बात हो रही है, विधान परिषद की बात नहीं हो रही है। संविधान सभा में समानुपातिक प्रतिनिधित्व द्वारा निर्वाचन होगा। बस ये है कि नया संविधान जो होगा उसमें उसको स्वीकारने के लिए दो शर्त होंगी, और वो दो शर्त क्या क्या होंगी? कौन सी एक शर्त होनी ही होनी है? लीग है तो मुस्लिम्स को, मुस्लिम जो समुदाय है उसको उसकी तुष्टिकरण भी होगी। तो कर दिया गया कि भाई अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के मुद्दे को संविधान सभा और ब्रिटिश सरकार के बीच समझौते से सुलझाया जाएगा। पहली चीज कि जब भी ऐसा प्रश्न खड़ा होगा कि अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा पर कोई सवाल उठ जाएगा तो उसको कौन-कौन मिलकर सुलझाएगा? संविधान सभा एक पार्टी हो गई और ब्रिटिश सरकार एक पार्टी हो गई, दोनों के मध्य समझौता हो जाएगा और उसी के आधार पर तय होगा कि इस मैटर को कैसे टैकल करें। तो एक बात तो ये हो गई जिसका क्या मकसद होगा, लीग को संतुष्ट करना। और दूसरा है जिन प्रांतों और रियासतों को संघ में शामिल नहीं होना है वो अलग संविधान बना सकेंगे। कांग्रेस को इस पर घोर आपत्ति होगी, भाई आपने एक ब्लूप्रिंट दे रहे हैं आप क्रिप्स मिशन के जरिए कि जिन प्रांतों को संविधान में इस संघ में शामिल नहीं होना है जो बनने वाला है वो अपना अलग संविधान बना लें। मतलब मान लीजिए संयुक्त प्रांत को अगर संघ में शामिल नहीं होना है तो बीच में संयुक्त प्रांत क्या हो जाएगा? प्रांतों की भी बात हो रही है रियासतों के साथ साथ, संयुक्त प्रांत क्या होगा? एक अलग देश बन जाएगा, अलग स्टेट बन जाएगा। सोचिए अगर ऐसा हुआ रहता तो हमें यहाँ दिल्ली से अगर बिहार जाना हो तो बीच में हम वीजा लेकर जा रहे होते, वीजा लेकर पहले जाना पड़ता संयुक्त प्रांत या फिर उत्तर प्रदेश या फिर जो भी नाम रहता, और फिर जाते बिहार। अपने ही देश में अलग अलग जगह जाने के लिए क्या स्थिति बन जाती। कांग्रेस को एकदम हरगिज तैयार नहीं थी इस पे। और दूसरा, अल्पसंख्यकों के मुद्दों को यहां भी एक ट्रिक लगा दिया गया लीग को संतुष्ट करने के लिए, और कहा गया कि जब तक ऐसा नहीं हो जाता है, मतलब नया संविधान जब तक ड्राफ्ट नहीं हो जाता है, बन नहीं जाता है, उसकी शक्तियां उसमें लागू नहीं हो जाती हैं, तब तक के लिए गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की शक्तियां पूर्ववत रहेंगी जैसे पहले थी, और भारत की सुरक्षा का दायित्व ब्रिटेन के पास रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले भी अंग्रेज अपने पास क्या-क्या चीजें रख के चल रहे थे, डिफेंस, विदेश संबंध, होम, ये सब जो महत्वपूर्ण चीजें थी वो अपने पास रख रहे थे। अब क्रिप्स मिशन में भी इन्होंने यही संकेत किया कि भाई भारत की सुरक्षा का दायित्व तब तक ब्रिटेन के पास रहेगा, मतलब डिफेंस इनके पास है, और जब तक ऐसा नहीं होता गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की शक्तियां यानी वायसराय की शक्तियां पूर्ववत रहेंगी। ये भी कांग्रेस को मंजूर नहीं है। कांग्रेस तो कह रही है कि तत्काल प्रभाव से हमको शासन दे दीजिए, शक्तियां आपके पास कैसे रहेंगी। तो नतीजा ये हुआ कि क्रिप्स मिशन फेल हो गया। उसकी वजह, डोमिनियन स्टेटस चाहिए ही नहीं, पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, ठीक है। और उन्नीस सौ उनतालीस से ही अंग्रेज जो राग अलाप रहे थे उसमें डोमिनियन स्टेटस ही उनका मुद्दा था। देशी रियासतों में निर्वाचन की व्यवस्था कीजिए, यहां नॉमिनेटेड क्यों होंगे, इस पर भी ऐतराज था। प्रांतों के अलग होने, संविधान बनाने की बात से घोर ऐतराज था कि अगर ये कर देंगे तो विभाजन तय है, एक नहीं कई विभाजन हो जाएंगे। भाई हम तो एक विभाजन से डरे हुए थे, यहाँ तो कई तरह के विभाजन दिख रहे हैं। अगर ये स्वतंत्रता दे दी गई तो क्या होगा, कई तरह के विभाजन हो जाएंगे। चार प्रांतों ने कहा कि भाई हम अलग होना चाहते हैं, हम स्वतंत्र होना चाहते हैं, तो फिर क्या होगा। और फिर यहाँ गवर्नर जनरल के पावर्स वैसे ही रह गए, जबकि कांग्रेस की डिमांड क्या थी कि गवर्नर जनरल अब भारत में सिर्फ संवैधानिक प्रमुख होना चाहिए, उसको कैबिनेट की सलाह पर, मंत्रिमंडल की सलाह पर, मंत्रिपरिषद की सलाह पर काम करना चाहिए। मतलब यह हुआ कि उसको सिर्फ साइन करना है, सहमति देनी है, संवैधानिक प्रमुख होना चाहिए। वो कुछ निर्धारित नहीं करेगा, उसके पास कोई अपनी शक्तियां नहीं होंगी, वो जो भी करेगा वो कैबिनेट की सलाह पर करेगा। कांग्रेस तो ये डिमांड कर रही थी कि संवैधानिक प्रमुख बनाइए, लेकिन अंग्रेज नहीं चाहते थे। अंग्रेज चाहते थे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास ताकत पहले की तरह अभी हो, युद्ध के बाद देख लेंगे। और युद्ध के बाद पर कोई सहमति नहीं थी। गांधी जी ने कहा एक पोस्ट डेटेड चेक है, ऐसे बैंक का है, पोस्ट डेटेड मतलब पोस्ट डेटेड चेक वो होता है जो बाद की डेट के लिए साइन कर दिया जाता है। जैसे आज आपने साइन कर दिया कि 2023 में इस डेट को पैसा निकाल लीजिएगा, ऐसा ही था, युद्ध के बाद ये करेंगे, युद्ध के बाद वो करेंगे। गांधी जी ने कहा कि एक ऐसे बैंक का पोस्ट डेटेड चेक है जो बैंक ही बर्बाद होने वाला है, नष्ट होने वाला है। गांधी जी को पता ही था कि भाई अंग्रेज अब अपनी कमर तोड़ चुके हैं उनकी, तो अब जा ही रहे हैं, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू कर ही दिया 1942 में उन्होंने। तो अब ये पता था कि अंग्रेज जा रहे हैं, तो गांधी जी ने यही कहा कि ये जो तुम दे रहे हो ना, ये सब पोस्ट डेटेड चेक है और ऐसे बैंक का है जिसका कोई अस्तित्व नहीं रहने वाला है। तो क्रिप्स मिशन भी फेल हो गया। और क्रिप्स का भाव ये था कि या तो इसको स्वीकार कर लो या फिर छोड़ दो। जैसे होता है ना, किसी दुकान पर गए, आपने कहा अच्छा सौ रुपए का है, इसको अस्सी में दोगे, दुकान वाले का मूड खराब है, बोला कि लेना है तो लो नहीं तो जाओ। तो क्रिप्स का भाव उस तरह का था, मूड में था क्रिप्स कि नहीं नहीं तुम्हारी मर्जी है भाई, मेरी तरफ से बेस्ट यही है, यही देंगे। तो यहाँ रिजेक्ट हो गया। और लीग के पास एक ही एजेंडा था, अलग पाकिस्तान नहीं था इसमें, अलग मुस्लिम स्टेट, तो फिर ऑब्वियसली लीग उसका अपोज करेगा। फिर 1945 में वहां सरकार बदल गई और 1945 में एटली की सरकार बनी। जब 1945 में एटली की सरकार बनी तो एटली ने घोषणा किया कि भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के अधिकार को मान्यता रहेगी। मतलब ब्रिटिश जो है, ब्रिटेन जो है वो भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के अधिकार को मान्यता देता है, ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहने या न रहने की आजादी भी देता है। मतलब अब अंग्रेज मन बना चुके हैं कि अब भारत छोड़ देना है। और दूसरा एक और स्टेटमेंट, इसी स्टेटमेंट में एक क्लैरिफिकेशन उन्होंने दिया कि हम अल्पसंख्यकों के हितों की पूरी चिंता करते हैं और ध्यान रखते हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी लोग हैं, बहुसंख्यक लोग हैं, उनकी प्रगति में बाधा भी उत्पन्न हो, ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। अल्पसंख्यकों की वजह से, मतलब अल्पसंख्यकों के हितों की पूरी रक्षा करेंगे, लेकिन अल्पसंख्यकों की वजह से अगर बहुसंख्यकों के हितों में बाधा आ रही है, बहुसंख्यकों के प्रोग्रेस को रोका जा रहा है, अवरोध उत्पन्न होगा, ये भी ठीक नहीं है, ये भी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मतलब यहां साफ-साफ संकेत हो गया, पहले भी अंग्रेज नहीं मानते थे अलग पाकिस्तान, और अब यहां एटली ने जो घोषणा की उसमें तीन बातें बहुत स्पष्ट हो गई। पहला, पूर्ण स्वतंत्रता का अधिकार आपको मिलेगा, आपकी मर्जी है आप ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहना चाहें या बाहर निकलना चाहें। और तीसरी बात कि अलग कुछ नहीं बनाएंगे, अलग देश नहीं बनाएंगे, अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करेंगे, उनकी, उनका पूरा ख्याल रखेंगे, लेकिन उनकी वजह से बहुसंख्यकों के हितों को नुकसान पहुंचे, उनका प्रोग्रेस रुके, ऐसा भी नहीं करेंगे। तो एक संकेत इसको माना जा सकता है कि यहीं से संकेत छिपा हुआ है। ऐसे कंडीशन में उन्होंने, उसने एटली ने तुरंत तीन सदस्यों का एक मिशन भेजा, जिसको हम कहते हैं कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन में कौन-कौन थे? अभी तक आपने जितना भी वहां कुछ देखा उसमें मजबूत मिशन ये था, क्योंकि पैथिक लॉरेंस जो आया था वो खुद भारत सचिव था। ये वही भारत सचिव है जिसके अंडर में काम कर रहा है गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया और गवर्नर, ठीक है। और ये बैठा है इंग्लैंड में। ये खुद आया उस मिशन में, साथ में क्रिप्स को भी ले आया और अलेक्जेंडर। तो तीन सदस्यों का एक मिशन आया और मकसद क्या था? शासन की शक्ति को हस्तांतरित कैसे करना है उसकी योजना बनाना और राजनीतिक दलों से चर्चा करना। मतलब कैबिनेट मिशन का मकसद ही था आपकी शासन की शक्ति को हस्तांतरित करना है, क्योंकि इटली ने उसके पहले घोषणा कर दी थी कि भाई पूर्ण स्वतंत्रता तुमको मिलेगी। अब इसकी योजना बनाने के लिए भेज दिया कैबिनेट मिशन को। कैबिनेट मिशन ने क्या क्या सिफारिशें की। पहली सिफारिश, संप्रभु पाकिस्तान नहीं, नहीं माना, संकेत कर ही दिया था इटली ने पहले ही, तो संप्रभु पाकिस्तान को नहीं माना, बल्कि यूनिफाइड इंडिया की बात उसने की। भारतीय संघ में ब्रिटिश प्रांत भी होंगे और देशी राज्य भी होंगे, यानी रियासतें, ठीक है। संघ के पास विदेश रक्षा संचार विभागों को चलाने की शक्ति होगी। अब पहली बार अंग्रेजों ने ये मोह छोड़ा है, क्योंकि अब तो इन्हें देना ही है, पूर्ण स्वतंत्रता देना ही है। अब मन बना चुके हैं कि छोड़ के जाएंगे, झेल चुके हैं, बहुत ज्यादा झेल चुके हैं, अब इनकी भी कमर टूट गई है, ठीक है। और दूसरा, 1945 में जब first world war, second world war खत्म हो गया, तो भले ही जापान, जर्मनी ये सब हार गए, भाई हिटलर ने खुद को गोली मार ली जब वहां यूएसएसआर की सेना पहुंच गई और जर्मनी में एकदम कैपिटल तक पहुंच गई, तो हिटलर ने खुद को गोली मार के खेल खत्म कर लिया। मुसोलिनी को पब्लिक ने मार दिया, ठीक है, इटली का खेल खत्म हो गया। और जापान का खेल खत्म करने वाला कौन था? यूएसए, जो बाद में शामिल हुआ, लेकिन इसने परमाणु बम गिरा दिया।
और परमाणु बम गिराते ही जर्मनी के द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे बड़ी ताकत ये थी कि ये हवाई जो लड़ाके जहाज थे उनसे युद्ध कर रहा था, और ये बात उस समय मतलब खत्म कर देता था पूरा। ब्रिटेन ने किसी तरह से अपनी इज्जत बचाई, बच गया किसी तरीके से। तो यूएसए ने जो किया, परमाणु बम ही गिरा दिया। उसके बाद जापान को सरेंडर करना पड़ा, क्योंकि अब उस स्थिति में सरेंडर करने के अलावा कुछ उपाय ही नहीं है। हिरोशिमा नागासाकी तबाह हो गए। ऐसे कंडीशन में अब सुपर पावर ब्रिटेन बचा ही नहीं, सुपर पावर बन के उभरा यूएसए, यूएसएसआर, ये सुपर पावर बन गए। मतलब पूरी दुनिया का समीकरण बदल गया। ठीक है, तो उस कंडीशन में अब अंग्रेजों ने तय कर लिया है कि भाई अब कॉलोनी छोड़नी है। पहली बार कह रहे हैं कि संघ के पास विदेश, रक्षा, संचार इत्यादि सारे विभागों को चलाने की शक्ति होगी, संघ की अपनी कार्यपालिका होगी और विधायिका होगी, अंग्रेजों का कोई इंटरफेरेंस इसमें नहीं होगा। सांप्रदायिक मुद्दे पर उन समुदायों के उपस्थित सदस्यों का बहुमत और कुल संख्या के उपस्थित सदस्यों का बहुमत फैसला करेगा। अभी क्रिप्स कह रहे थे कि अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के मुद्दे को कैसे टैकल करेंगे, संविधान सभा और ब्रिटिश सरकार के बीच समझौते के जरिए तय करेंगे। कैबिनेट मिशन में ये क्या कह रहा है? कैबिनेट मिशन में कह रहा है कि जो अल्पसंख्यकों के मुद्दे होंगे उन पर विधायी परिषद में, मान लीजिए विधायी परिषद है, तो एक तो कुल सदस्य जितने हैं उपस्थित उस दिन उसका बहुमत, और जो उस समुदाय के लोग हैं उपस्थित उनका बहुमत, इस आधार पर फैसला करेंगे सांप्रदायिक मुद्दों का। यानी ब्रिटिश सरकार अब इसका भी पार्ट नहीं है। ठीक है, ये बेसिकली एक फॉर्मूला दे रहे हैं। संघ सूची के विषयों के अलावा प्रांतों को हर तरह की स्वतंत्र स्वायत्तता दी जाएगी और अवशिष्ट शक्तियां भी प्रांतों के पास होगी। अवशिष्ट शक्तियां मतलब जो सूची में, संघ सूची और प्रांत सूची में नहीं है, उनको लेकर शक्तियां किसके पास रहेंगी? प्रांत के पास रहेंगी। फिर कहा गया कि तीन ग्रुप बना देंगे। ठीक है, पहले इलेक्शन के बाद कोई प्रोविंस ग्रुप से बाहर निकल सकता है। अब इन्होंने कैबिनेट मिशन ने जो सिफारिश की थी उसमें तीन ग्रुप बनाए, ग्रुप ए, बी, सी।
ग्रुप ए में रख दिया जो हिंदू मेजॉरिटी वाले स्टेट प्रांत हैं, बॉम्बे, मद्रास, संयुक्त प्रांत और सेंट्रल प्रोविंस, मध्य प्रांत, बिहार, ओडिशा। ठीक है, इन सबको रख दिया ग्रुप ए में। ग्रुप बी में कर दिया जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस था, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, सिंध, पंजाब, जहां मुस्लिम्स की मेजोरिटी ज्यादा थी। ठीक है, पंजाब में भी किधर मुस्लिम्स की ज्यादा है, जो अब पाकिस्तान में शामिल है। और ग्रुप सी में रख दिया बंगाल और आसाम को। अब जैसे ही ये बंटवारा किया गया कि तीन ग्रुप बना दिया गया और कहा गया जब पहला इलेक्शन हो जाएगा तो कोई प्रोविंस ग्रुप से बाहर निकल सकता है और हर दस साल पर इस बात का पुनर्विचार कर सकता है कि इस कॉन्स्टिट्यूशन में क्या बदलाव किया जाना चाहिए। ठीक है, तो इतनी शक्तियां दे दी गई इन ग्रुप्स को। जाहिर तौर पर लीग की आंखें यहां चमकेंगी और ये बेसिकली लीग को अलग से स्टेट ना देकर ये प्रोविजन दिया गया जहां लीग मेजोरिटी में रहेगा। ठीक है, कांग्रेस नहीं चाहती थी कि इस तरह का कोई भी बंटवारा हो, कांग्रेस चाहती थी एक यूनियन हो, इतना सारा तामझाम उसमें ना हो। और फिर कैबिनेट मिशन ने कहा कि संविधान सभा का निर्माण होगा। प्रत्येक दस लाख पर इस संविधान सभा के जो सदस्य होंगे उनका उनको चुनने के लिए आधार जो होगा वो प्रत्येक दस लाख पर, मोटे तौर पर प्रत्येक दस लाख पर एक प्रतिनिधि का होगा। और संविधान सभा में कितने सदस्य होंगे? दो सौ छियानवे प्लस तिरानवे, दो सौ छियानवे हो गए ब्रिटिश प्रांत के, इसमें भी दो सौ बानवे सदस्य होंगे जो गवर्नर के प्रांत के होंगे और चार सदस्य होंगे जो मुख्य आयुक्त जो है चीफ कमिश्नर के प्रांत के होंगे। ठीक है, और तिरानवे सदस्य होंगे जो देशी रियासतों से होंगे।
दो सौ छियानवे जो है वो निर्वाचित होंगे और देसी रियासत वाले क्या होंगे? नॉमिनेटेड होंगे। मतलब इनका चयन कौन करेगा? वहां के जो शासक हैं वो इनका चयन करेंगे और भेजेंगे। मतलब कि संविधान सभा पूरी तरह से निर्वाचित नहीं होगी, आंशिक रूप से निर्वाचित होगी और आंशिक रूप से मनोनीत होगी। ठीक है, कैबिनेट मिशन की यह सिफारिश थी। निर्वाचित सीटों का निर्धारण, मतलब मनोनीत वाला छोड़ दीजिए, निर्वाचित सीटों का निर्धारण होगा तीन प्रमुख समुदायों के बीच में। कौन कौन से तीन समुदाय हो गए? एक हो गया मुस्लिम, सिख और जनरल, आम। आम का मतलब क्या हो गया कि मुस्लिम और सिख को छोड़कर, ठीक है। तो निर्वाचित जो सदस्य आएंगे वो इन तीन समुदायों के द्वारा बीच से आएंगे और रियासतों के सीट्स जो हैं नॉमिनेटेड सीट्स होंगे। ठीक है, मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ ये संविधान सभा है, इसमें कुल सदस्यों की संख्या कैसे निर्धारित की जाएगी? कुल सदस्यों की संख्या ब्रिटिश प्रांत, देसी रियासत, इसकी जनसंख्या में 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट जनरेट किया जाएगा और इस हिसाब से टोटल सीट्स क्या रखे जाएंगे? तीन सौ नवासी, जिसमें से दो सौ छियानवे सीट होंगे जो ब्रिटिश प्रांत के होंगे, तिरानवे सीट होंगे देसी रियासतों के। ठीक है, अब इसमें हमें चुनना है दो सौ छियानवे लोगों को। इसमें भी दो सौ छियानवे में दो सौ बानवे लोगों का चुनाव होगा। कहां से? ब्रिटिश प्रांत से, गवर्नर के प्रांत जिसको बोलते हैं, गवर्नर के ब्रिटिश प्रांत, और चार होंगे चीफ कमिश्नर के, चार ही थे, एक एक सदस्य इसमें से आएंगे।
ये इसलिए हम समझ रहे हैं क्योंकि आगे इसी तरीके की व्यवस्था दिखेगी आपको, ठीक है। अब सवाल है कि संविधान सभा के लोगों को क्या प्रत्यक्ष तौर पर चुना गया या अप्रत्यक्ष तौर पर चुना जाएगा? इनका चुनाव अप्रत्यक्ष होगा। मतलब ये जो तीन समुदाय बने हैं, मान लीजिए कि एक प्रोविंस को दे दिया गया है, मान लीजिए पचपन सीट, ठीक है। अब इन पचपन सीटों में आम समुदाय, मुस्लिम समुदाय और सिख समुदाय, यहां ये अपने अपने प्रतिनिधि चुनकर भेजेंगे। पचपन सीटों का बाइफर्केशन ऐसा होगा कि अपने अपने प्रतिनिधि अलग अलग समुदाय चुनकर भेजेंगे, ठीक है। और आम में मुस्लिम और सिख नहीं। तो अब समझ गए आप पूरी बात। तीन सौ नवासी कैसे डिसाइड हुआ? जनसंख्या के हिसाब से तय हुआ कि तीन सौ नवासी सीट्स होंगे, जिसमें से दो सौ छियानवे सीट्स ब्रिटिश प्रांत के होंगे, दो सौ छियानवे में दो सौ बानवे गवर्नर के प्रांत के होंगे, चार होंगे चीफ कमिश्नर के प्रांत के, तो दो सौ छियानवे ये हो गया। और तिरानवे जो सीट्स बने वो बने देशी रियासतों के। इनको चुनाव नहीं करना था, निर्वाचन नहीं करना था, इनका चयन कौन करेगा? शासक चयन करेंगे रियासतों के। तो संविधान सभा जो बनेगी वो आंशिक रूप से निर्वाचित होगी और आंशिक रूप से मनोनीत होगी। क्लियर है? अब सवाल है कि अप्रत्यक्ष चुनाव के जरिए ये तीन सौ नवासी सीट्स आने वाले हैं, तिरानवे तो ऑलरेडी मनोनीत ही हैं, तो चुनाव का सवाल ही नहीं है वहां। तो चुनाव का सवाल है इनमें। अप्रत्यक्ष चुनाव का मतलब क्या हुआ कि अब अलग अलग प्रोविंस से मेंबर्स सेलेक्ट किए जाएंगे। मान लीजिए कि एक प्रोविंस के पास एक्स सीट है, तो उसमें अब अलग अलग समुदाय के जो लोग वोट करके अपने अपने प्रतिनिधि को भेजेंगे संविधान सभा में, ठीक है। कांग्रेस शुरू से चाहती थी हालांकि कि प्रत्यक्ष चुनाव हो, वयस्क मताधिकार के जरिए पूरे देश में चुनाव कराया जाए और तब जाकर इलेक्शन हो, ठीक है। लेकिन ये प्रोसेस इतना लेंदी था कि इसमें और समय लगने वाला था और अब कांग्रेस इस स्थिति में नहीं थी कि और समय दे अंग्रेजों को। कांग्रेस भी चाहती थी कि जल्दी से जल्दी ये फॉर्मूला जो आ रहा है इन सबसे निकल जाया जाए, तो बाद में इस प्रत्यक्ष चुनाव का मतलब बहुत ज्यादा लेंदी प्रोसेस है ना, उसके लिए उतनी तैयारी करनी पड़ती। उस जमाने में सोचिए कि अगर इलेक्शन कराना हो तो कितनी बड़ी चुनौती थी। ऐसे कंडीशन में डिले होता, ये पूरा प्रोसेस डिले हो जाता, संविधान के निर्माण का प्रोसेस डिले हो जाता। इस कंडीशन में अल्टीमेटली कांग्रेस तैयार हो गई कि ठीक है, हम अप्रत्यक्ष चुनाव के जरिए ही क्या करेंगे, संविधान सभा को चुन लेंगे।
तो फॉर्मूला बेसिकली यही रखा गया और कहा गया कि अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा समानुपातिक प्रतिनिधित्व के जरिए बनाएंगे संविधान सभा। और इस मेथड से हुआ ये कि ऐसे तो प्रत्यक्ष चुनाव नहीं हुआ, अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ, लेकिन इसमें लगभग हर समुदाय के प्रतिनिधि आ गए। हिंदू भी आ गए, मुस्लिम भी आ गए, ठीक है, सिख भी आ गए, पारसी भी आ गए, सारे समुदाय लगभग, दलित भी आ गए, तो हर समुदाय के प्रतिनिधि इसमें शामिल हो गए। ये एक फायदा हुआ। और कहा गया कि इस बीच अंतरिम सरकार रोज के प्रशासनिक मुद्दों का हल निकालेगी और कॉमनवेल्थ में रहने या न रहने का निर्णय भारत का ही होगा। ठीक है, तो अब यहां सवाल है कि भाई दो काम करना है कैबिनेट मिशन के प्रस्ताव के बाद, वो दो काम क्या क्या है? पहला काम हमने समझ लिया, पहला काम है संविधान सभा बनाना, और दूसरा एक और काम आ गया कि भाई रोजमर्रा के जो प्रशासन को देखेगा वो कौन देखेगा? अंतरिम सरकार देखेगी, यानी एक अंतरिम सरकार बनाना। इसके पहले ये सारे काम कौन कर रहा है? अंतरिम सरकार का मतलब क्या हो गया? गवर्नर जनरल और वायसराय की कार्यपालिका परिषद ही तो सरकार का काम करती थी, तो अब उसमें बदलाव करके उसको अंतरिम सरकार बना दिया जाएगा और विधायी परिषद का काम संविधान सभा को दे दिया जाएगा। यानी संविधान सभा का बाद में आप देखेंगे कि दो रोल होगा, पहला संविधान का निर्माण का रोल होगा और दूसरा रोल होगा संसद का। विधायिका का भी रोल संविधान सभा ही निभाएगी जब तक ये पूरा प्रोसेस नहीं चल रहा है। ठीक है, तो कैबिनेट मिशन अल्टीमेटली दो चीजों को लेकर पूरी बात अगर समअप करें तो दो चीज काम अब करने हैं, अंतरिम सरकार बनानी है और क्या करना है, संविधान सभा बनाना है। जून 1946 में अंतरिम सरकार के लिए आमंत्रित किया गया। ठीक है, 14 सदस्य थे इसमें, इसमें 5 हो गए कांग्रेस के, 5 हो गए लीग के, एक ईसाई, एक सिख, एक पारसी समुदाय से, एक अनुसूचित जाति। ठीक है, ये संरचना बनी जून 1946 में अंतरिम सरकार के लिए जब आमंत्रण किया गया तो। लेकिन लीग तो भाई लीग है पहले। अच्छा एक बात ध्यान रखिएगा, दो सौ बानवे जो मैंने कहा ना कि संविधान सभा का अप्रत्यक्ष चुनाव होना था, और ये कौन भेजता संविधान सभा में? प्रांतों से होकर आते। तो सीट्स जो बनाए गए आम, मतलब प्रांतों में आम समुदाय के टोटल 210 सीट होंगे जो प्रांतों से चुनकर आएंगे, मुस्लिम्स के 78 सीट होंगे, तो 210 और 78 हो गया 288, और 4 सीट होंगे जो सिख के होंगे। ठीक है, तो ये दो सौ बानवे था इस तरीके से। जून 1946 में जब आमंत्रण हुआ, लीग इसके लिए नहीं माना। लीग क्यों नहीं माना? क्योंकि कांग्रेस चाहती थी जाकिर हुसैन को अपने तरफ से ले आना और खड़ा करना, लेकिन लीग का टेम्परामेंट दूसरा ही था। लीग एक तो बहुत कंफ्यूज थी, कुछ प्रोविजंस देखकर, जैसे ग्रुप सी और बी देखकर उसको लगा कि ठीक है हमारे तो काम का है, बाद में वो फिर खारिज भी कर देती थी, फिर वापस आ जाती थी, इस तरह का उसका रवैया था। तो जब अंतरिम सरकार की बात आई, आमंत्रण हुआ, तो 14 सदस्यों का चुनाव हुआ इसमें, और ये अंतरिम सरकार के जो 14 सदस्य मतलब किसमें आ रहे हैं? कार्यपालिका परिषद में आ रहे हैं। तो पहले तो लीग ने मना कर दिया, और लीग के मना करने का कारण यह था कि लीग कह रहा था कि कोई भी मुस्लिम कैंडिडेट सिर्फ लीग ही खड़ा करेगा। मतलब समझिए, जाकिर हुसैन को कांग्रेस लेकर आना चाहते थे लेकिन मुस्लिम थे, तो लीग ने कहा कि नहीं नहीं, कोई भी मुस्लिम इसमें होगा तो वो सिर्फ लीग के रिप्रेजेंटेशन पर होगा, कांग्रेस के रिप्रेजेंटेशन पे नहीं होगा। ये हद दर्जे की बात थी भाई। कांग्रेस का मतलब ये थोड़ा था कि जितने भी मुसलमान हैं वो कांग्रेस में शामिल ही नहीं थे। कांग्रेस में एक से एक बढ़कर नेता हुए मुस्लिम, और जाहिर तौर पर उनका प्रतिनिधित्व कांग्रेस चाहेगी। तो लीग को इस बात पर आपत्ति हुई, लीग ने मना कर दिया हम अंतरिम सरकार में नहीं आएंगे। ठीक है, और ये डिमांड चल ही रही थी कि भाई अलग स्टेट दे दीजिए हमको। फाइनली 12 अगस्त 1946 को वायसराय ने कहा कि लीग को छोड़ो, और नेहरू को कहा कि आओ सरकार बनाओ, और लीग के जो मेंबर्स हैं उनको रिप्लेस कर दो अपने कैंडिडेट से, मुस्लिम ही मेंबर ले आओ बेशक, ताकि उनका प्रतिनिधित्व इसमें बने। कांग्रेस ने फिर एक सूची तैयार कर ली, इनके 5 मेंबर्स को रिप्लेस कर दिया अपने 3 मेंबर्स से, तो 12 मेंबर्स की सूची बन गई। जैसे ही लीग को पता चला, लीग ने 16 अगस्त को क्या कर दिया? प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कर दिया, अलग पाकिस्तान की मांग को लेकर, और जमकर हिंसा हुई। जब उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल ने इस्तीफा दिया था तो लीग ने उस दिन मुक्ति दिवस मनाया था कि मुक्त हुए, अच्छा हुआ। उन्नीस सौ उनतालीस में क्यों दिया था कांग्रेस मंत्रिमंडल ने इस्तीफा? इसलिए दिया था क्योंकि वॉर में बिना कांग्रेस की सहमति के, बिना भारतीयों की सहमति के डिसाइड कर दिया गया, घोषणा कर दी गई लिनलिथगो के द्वारा कि वॉर में भारतीय शामिल हैं, तो इसलिए उन्होंने इस्तीफा दिया। और जब इस्तीफा दिया तो उस दिन मुक्ति दिवस मनाया। जब अंतरिम सरकार में वायसराय ने नेहरू को आमंत्रित कर दिया कि भाई लीग आनाकानी कर रहा है, छोड़ दो लीग को और इन लोगों के साथ आकर अंतरिम सरकार बना लो, तो फिर लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कर दिया। फाइनली सितंबर 1946 में अंतरिम सरकार बनी और तब तक लीग फिर से मान गया, क्योंकि अंग्रेज भी नहीं चाहते थे कि लीग को छोड़कर आगे बढ़ें, और यह भी था कि अब अंग्रेज ये नहीं चाहते थे कि कम्युनल टेंशन हो। अंग्रेज ऐसा भारत छोड़कर नहीं जाना चाहते थे जो सांप्रदायिक रूप से एकदम छिन्न भिन्न हो, क्योंकि उनकी भी प्रेस्टीज का मामला था। कांग्रेस भी नहीं चाहती थी, कांग्रेस तो हरगिज नहीं चाहती थी, कांग्रेस तो एकदम चाहती थी कि भाई यूनिफाइड रहे सब कुछ। तो अंतिम में लियाकत अली के नेतृत्व में लीग शामिल हुई और लियाकत अली इसमें वित्त मंत्री बने। फिर वही चौदह सदस्य हो गए। एटली ने 20 फरवरी 1947 को एक महत्वपूर्ण घोषणा की और <clears throat> 1947 में उसने घोषणा करके कहा कि जून 1948 तक भारत में ब्रिटिश शासन खत्म हो जाएगा। जून 1948 ही उसका रियल असेसमेंट था, आकलन था कि जून 1948 तक हमारा पूरा काम खत्म हो जाएगा, ब्रिटिश शासन खत्म हो जाएगा। इस बीच माउंटबेटन गवर्नर जनरल बने, ठीक है, या वायसराय बने, और माउंटबेटन को संविधान सभा द्वारा बनाया गया संविधान, माउंटबेटन ने क्या कहा कि जब माउंटबेटन आए तो कांग्रेस एकदम त्रस्त हो चुकी थी लीग से, इतना त्रस्त हो चुकी थी, अब कांग्रेस के भीतर से ये डिमांड उठने लगी थी कि यार जाने दो यार, दूसरा बनाने दो इन सबको, ये स्थिति हो गई थी। मतलब एक तरफ तो ये हड़बड़ी है कि जल्दी से जल्दी भारत आजाद हो, उसमें बीच में पचास तरह का पेंच फंसा हुआ है। कांग्रेस के लोग खुद इतने त्रस्त हो गए थे जो कई बार कई सारे प्रस्ताव को नकारते आए थे, अब ये लोग भी चाहते थे कि भाई जो भी प्रस्ताव हो रख के फाइनल करो, ठीक है। तो संविधान सभा द्वारा बनाया गया संविधान उन क्षेत्रों पर लागू नहीं होगा जो उसे स्वीकार नहीं करेंगे, ये माउंटबेटन ने कहा, और भारत का बंटवारा हो जाएगा, ब्रिटेन की संसद द्वारा इस बंटवारे को स्वीकार किया जाएगा अगर होता है तो। मतलब इसको 3 जून 1947 की बात है, 3 जून 1947 को माउंटबेटन प्लान आता है और माउंटबेटन ने क्लियर कर दिया कि भाई संविधान सभा जो संविधान बनाएगी उन क्षेत्रों पर नहीं लागू होगा जो इसको नहीं मानेंगे। इसका स्पष्ट मतलब था कि अब पाकिस्तान बंटवारे का रास्ता साफ हो गया। बस एक शर्त थी कि जो बंटवारा होगा उसे ब्रिटिश की संसद द्वारा स्वीकार किया जाएगा और यहीं से उन्नीस सौ सैंतालीस का एक्ट आता है। ब्रिटिश संसद कैसे स्वीकार करेगी? एक्ट के जरिए स्वीकार करेगी। तो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस यहां आ जाता है, जिसमें कहा गया कि भारत दो स्वतंत्र डोमिनियन स्टेट, यहां महत्वपूर्ण शब्द क्या है, स्वतंत्र डोमिनियन स्टेट में बटा, ब्रिटिश कॉमनवेल्थ में शामिल होने या ना होने की स्वतंत्रता रहेगी, अधिनियम में लिख दिया गया। वायसराय का पद खत्म हो जाएगा, ठीक है। इस अधिनियम में कह दिया गया कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हो जाएगा। आजाद हो जाएगा मतलब भारत और पाकिस्तान दो dominion state, independent dominion state में बढ़ जाएंगे। अपना उनका अपनी संविधान सभा होगी और अपने संविधान बनाने के लिए दोनों स्टेट काम करेंगे। जाहिर तौर पर वायसराय का पद खत्म कर दिया गया, लेकिन संवैधानिक प्रमुख के तौर पर गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया। मतलब पहले जो हो गया था ना कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को वायसराय कहना, कहा जाने लगा, अब कहा गया कि वायसराय की जरूरत नहीं है भाई, लेकिन गवर्नर जनरल तो चाहिए, तब तक तो चाहिए ही जब तक दोनों के संविधान बन ना जाए, दोनों के संविधान बनकर उसके हिसाब से शासन की पूरी रूपरेखा न निश्चित हो जाए। सीधे शब्द में कहें, जब तक राष्ट्रपति नहीं है तब तक कौन रहेगा? संवैधानिक प्रमुख तो चाहिए ना, तो गवर्नर जनरल रहेगा, तो गवर्नर जनरल का पद बनाना पड़ा। भारत सचिव का अब कोई काम नहीं बचा, भारत सचिव का पद खत्म कर दिया गया। और भारत सचिव, यहां गवर्नर जनरल पहला कौन बना? माउंटबेटन। भारत सचिव का पद खत्म करके कहा गया कि भाई अब सिविल सेवा में नियुक्ति का कोई काम नहीं है, ब्रिटिशर्स द्वारा करना नहीं है, तो भारत सचिव पद का जरूरत की जरूरत नहीं है। पदों में आरक्षण इत्यादि सब कुछ खत्म हो गया भारत सचिव के साथ। महत्वपूर्ण बात है कि भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता खत्म हो गई। मतलब अब भारतीय रियासतों का फैसला कैसे होगा? इंडिया में होगा। यहाँ के संविधान सभा, फिर रियासतों का एकीकरण जो हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, देसी रियासतों को कैसे उसमें एकोमोडेट किया गया, कैसे उनके प्रतिनिधित्व को ले आया गया। लेकिन ब्रिटिश संप्रभुता अब खत्म हो गई, वो तय नहीं करेंगे कि ये भारतीय रियासत कहाँ जाएंगे। और इनके लिए क्या प्रोविजन किया गया कि भारतीय रियासत अगर चाहें तो या तो भारत में चले जाएं या पाकिस्तान में चले जाएं, या दोनों में नहीं जाना चाहते हैं तो स्वतंत्र रहें, कोई दिक्कत नहीं। तो तीन तरह के ऑप्शन हो गए, या तो भारत या पाकिस्तान या फिर स्वतंत्र, अपना संविधान बना ले। संविधान सभा को किसी देश के संविधान को अपनाने और ब्रिटिश कानून को समाप्त करने की शक्ति दे दी गई। जो संविधान सभा दोनों जगहों पर बनेगी, भारत और पाकिस्तान में, वो अपना संविधान बनाए, किसी भी ब्रिटिश कानून को निरस्त कर दे, न माने, और किसी और देश के संविधान को अपनाना चाहे तो अपना ले। ये सारे क्लॉज लिख दिए गए। और यहां तक कह दिया गया कि भाई ब्रिटिश कानून को समाप्त करने की शक्ति है अगर उसके पास, तो आप चाहिए तो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को भी समाप्त कर सकते हैं। तो शक्ति तो संप्रभु वाली शक्ति है ना। तो इसमें यह भी शामिल था कि उन्नीस सौ सैंतालीस का एक्ट भी निरसित किया जा सकता है, खत्म किया जा सकता है। संविधान सभा को विधानसभा बनाने की शक्ति दी गई, क्योंकि विधायिका तो बनाना ही है। हालांकि बाद में संविधान सभा ही विधायिका बन गई, जब तक कि विधायिका नहीं बनी तब तक। और नया संविधान बनने तक हमारे पास 1935 का शासन अधिनियम था, जिसको आधार बनाने की बात की गई। साथ ही इसमें यह छूट दी गई कि भाई 1935 के शासन अधिनियम में आप अपने हिसाब से अमेंडमेंट कर लीजिए, ऑर्डर्स से, ठीक है, आदेश से के जरिए उसमें अमेंडमेंट कर सकते हैं। 15 अगस्त 1947 से भारत अब ब्रिटेन का अधीनस्थ राज्य नहीं है। रियासतों और जनजाति क्षेत्रों से संधि संबंध खत्म हो जाएंगे ब्रिटेन के। किसके? ब्रिटेन। ब्रिटेन कैसे राज करता था? एक तो उसके डायरेक्ट प्रांत थे, फिर देसी रियासतें थी, जनजातीय जो क्षेत्र थे उनको गवर्नर जनरल या वायसराय खुद डील करता था। तो अब कहा गया कि भाई, और ये कॉन्ट्रैक्चुअल टाइप का रिलेशन था, तो कहा गया कि ब्रिटिश प्रांत तो ठीक है, अधीनस्थ राज्य पूरा भारत ही नहीं रहेगा, बट रियासत और जनजाति क्षेत्रों के साथ जो ब्रिटेन ने अपना टाई अप कर रखा है, एग्रीमेंट कर रखा है, वो सारे समझौते, ट्रीटीज खत्म हो जाएंगे। ठीक है। सम्राट प्राधिकार का स्रोत नहीं रहेगा। अभी तक अथॉरिटी, फाइनल अथॉरिटी किससे आ रही थी? क्राउन से आ रही थी। अठारह सौ अट्ठावन से हमने देखा है कि क्राउन में शासन की सारी शक्तियां समाहित हैं। तो अब कहा गया कि सम्राट अब अथॉरिटी नहीं रहा शक्ति का, मतलब शासन की शक्तियां अब सम्राट उसका सोर्स नहीं रहा। शाही उपाधि से सम्राट शब्द हटा दिया गया और संविधान सभा ही अब विधायिका बन गई। मतलब संविधान सभा का दो रोल हो गया। संविधान सभा ने एक तरफ संविधान बनाने का काम शुरू किया, दूसरी तरफ संसद का काम शुरू किया।
अब आप सोच रहे हो कैसे होता होगा। संविधान सभा दिन भर बैठती थी, एक जो स्लॉट था उसमें वो संविधान सभा बनकर बैठती थी, जिसमें राजेंद्र प्रसाद इसको लीड करते थे, अध्यक्ष थे। और दूसरा फिर बनते थे संसद के तौर पर बैठती थी, तब जीवी मावलंकर उसको अध्यक्षता उसकी करते थे। तो एक ही दिन में दो सेशन में, एक में संविधान सभा के तौर पर, मतलब संसद बनाने वाली बॉडी, संविधान बनाने वाली बॉडी के तौर पर, और दूसरे सेशन में बैठती थी विधायिका के तौर पर, कानून बनाने वाली बॉडी के तौर पर। ठीक है, तो इस तरह से 1947 तक हमारा पूरा डेवलपमेंट हुआ और हमने समझ लिया कि अब संविधान सभा कैसे बन गई है, तो संविधान का निर्माण का कार्य शुरू होगा। इसमें बहुत ज़्यादा फैक्चुअल चीज़ें हैं संविधान निर्माण के दौरान, आप उसको एक बार पढ़ लीजिएगा और मैं अगले क्लास में उसको डील भी करूंगा। लेकिन उसमें समझने वाली बात क्या है? उसमें समझने वाली बात है कि संविधान सभा पर की बहुत सारी आलोचनाएं हैं कि संविधान सभा के बनाने में क्या-क्या लूपहोल्स रहे हैं, वो प्रतिनिधित्व करता है या नहीं करता है, वो सिर्फ हिंदू मेजॉरिटी है या अल्पसंख्यकों का भी ख्याल रखा गया है। इस तरह की बहुत सारी आलोचनाएं हैं। अगर क्वेश्चन कभी हिट करेगा तो वहां से करेगा, तो अगले क्लास में इसको देखेंगे। आज इतना ही रखते हैं और मेरे ख्याल से इस पूरी बातचीत में आपने पूरे संवैधानिक क्रम को ठीक से समझ लिया है। एक भी क्लास मिस मत कीजिए, ये अनुरोध है, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, क्योंकि अगर इस तरह से आपका ग्राफ गिरेगा तो उससे क्या होगा, मोटिवेशन सिर्फ आप ही का नहीं है, मेरा भी मोटिवेशन है उसमें। इतनी मेहनत के बाद इस क्लास को देखने, समझने और उसका फ़ायदा उठाने की जिम्मेदारी आपकी है। अगर आप इसका फ़ायदा नहीं उठाएंगे तो अल्टीमेटली इस तरह की क्लासेस का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। फिलहाल यही इतना ही रखते हैं, अगले एपिसोड में मिलते हैं। शुक्रिया।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।